8 नवंबर 2020 कुंभ राशि पानी की तरह बहकर आएगा पैसा। राशिफल चंद्र ग्रह की गणना पर आधारित है। राशिफल निकालते समय पंचांग की गणना और सटीक खगोलीय विश्लेषण किया जाता है। हमारे इस राशिफल में कुंभ राशियों का भविष्यफल बताने वाले हैं। इस वीडियो को देखकर आप अपनी दैनिक योजनाओं को सफल बनाने में कामयाब रहेंगे। आज की इस वीडियो में आपके लिए नौकरी, व्यापार, लेन देन, परिवार, मित्रों के साथ संबंध, सेहत और दिन भर में होने वाली शुभ अशुभ घटनाओं का भविष्यफल बताने वाले हैं। ज्योतिष गणना के अनुसार आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने वाले हैं। 8 नवंबर के दिन कुंभ राशि के जीवन में पानी की तरह बहकर पैसा आने वाला है। परिवार वालों के प्रति सहानुभूति और प्रेम की भावना बढ़ेगी। इस राशि के लोगों को अपनी पुरानी योजनाओं का भारी मुनाफा मिल सकता है। परिवार के लोग आपका पूरा सपोर्ट करेंगे। ऑफिस में आपके कामकाज की तारीफ होगी। आपकी कोई अधूरी इच्छा भी पूरी हो सकती है। मां संतोषी के आशीर्वाद से आपके बिगड़े हुए काम बनेंगे। दोस्तों के साथ कहीं मौज मस्ती के लिए यात्रा का प्रोग्राम बना सकते हैं। दाम्पत्य जीवन भी अच्छा रहेगा। प्रेम संबंधित मामलों में सफलता हासिल होगी। दोस्तों, ऐसी कुछ महत्वपूर्ण बातें आज की वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को अब भी लाइक करें और भोलेनाथ जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय भोलेनाथ जी लिखना ना भूले। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आइए राशिफल की मदद से जानते हैं आपके सितारे आखिर में क्या कहते हैं। सबसे पहले बात करते हैं किस तरह आएगा पानी की तरह बहकर पैसा। आपको अपने अंदर फिर से सकारात्मक सोच को पैदा करना होगा। कोई छोटा या मोटा धन लाभ भी हो सकता है। काफी समय से रुका हुआ पैसा भी आपको मिल सकता है। आर्थिक स्थिति में और सुधार लाने की आवश्यकता है। आप अपने खर्च में कुछ कटौती कर सकते हैं और पुराने किसी कार्य को निपटाने के लिए मजबूर हो सकते हैं। एकमात्र पैसों के मामलों को छोड़कर आज दिन आपके लिए अच्छा है। आज आप अपने मित्रों की किसी समस्या का समाधान निकाल सकते हैं। किसी सूचना के आधार पर आप दूसरे लोगों की मदद कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें अगर कुछ ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में बात करें तो ऑफिस, कार्यक्षेत्र और समाज में कुछ लोग आपको किसी काम के लिए चुनौती दे सकते हैं। इसमें चिंता की कोई बात नहीं है। किसी भी प्रकार की टकराव वाली स्थिति से बचने का प्रयास करें। आज कामकाज में आपका मन लगेगा और आप में एक गंभीर व्यक्ति का उदय होगा। अपने किए गए कार्यों में आज आप कुछ नयापन लाने का प्रयास करेंगे तो इससे आपको फायदा होगा। आज आपका सामना मानसिक और शारीरिक थकान से हो सकता है। जरूरत से अधिक खर्च आपको किसी परेशानी में डाल सकता है। दोस्तों, अगर हम धन राशिफल की बात करें तो आज अपने धन या ऊर्जा का कुछ भाग अपने रिश्तों और परिवार पर खर्च करें। वित्त या बैंकिंग पेशे से जुड़े हुए लोग स्वयं को बेहद व्यस्त महसूस करेंगे, लेकिन आने वाला समय आपके लिए अच्छा समय लेकर आएगा। किसी महत्वपूर्ण यात्रा की योजना रद्द हो सकती है। आपका पूरा ध्यान नए विचारों और रणनीतियों को लागू करने की तरफ है।
अगर हम करियर राशिफल की बात करें तो उच्च अधिकारियों से आप खुशखबरी की उम्मीद कर सकते हैं। आपने अपनी संस्था के लिए जो कड़ी मेहनत की थी, अब उसका फल आपको जरूर मिलेगा। ये लाभ किसी भी रूप में मिल सकता है, जैसे कि तारीफ, प्रमोशन, विदेश यात्रा, तनख्वाह में वृद्धि या फिर आप अपने विभाग में जो बदलाव अपने लिए चाह रहे थे वो भी मिल सकता है। आपको जो भी मिल रहा है उसे पूरी खुशी से स्वीकार कर ले। अगर हम लव राशिफल की बात करें तो परिवार को लेकर आप हमेशा भावुक रहते हैं और यही वजह है कि पिता या शिक्षक पर आया संकट आपको परेशान कर सकता है। पहले से बनाई गई यात्रा की योजना आपको निजी कारणों से रद्द करनी पड़ेगी। अपने साथी को नजरअंदाज बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि सच्चा प्यार किस्मत वालों को मिलता है। आपकी निजी जिंदगी थोड़ी परेशानी से भरी हो सकती है। आप घर में शांति और सुरक्षा चाहते हैं और इसके लिए आप हर संभव प्रयास कर रहे हैं। ऐसे में आपका सोलमेट आपकी मदद भी कर सकता है। अगर हम स्वास्थ्य राशिफल की बात करें तो आज आप ऊर्जा से भरपूर रहेंगे। आप अच्छा महसूस करेंगे और कोई स्वास्थ्य विकार भी नहीं रहेगा। आप जिम जाए और व्यायाम करें। आप मानसिक अटकलों से बाहर निकले, आपको अच्छा लगेगा। तो दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं, अगर आपके घर में भी है ये चीजें तो दिवाली से पहले कर दे बाहर, वरना रुष्ट हो जाएगी माँ लक्ष्मी। इन दिनों पूरे देश में दिवाली की तैयारियां जोरों शोरों से की जा रही है। अब दिवाली को महज कुछ ही दिन बचे गए हैं। बता दें कि इस बार 14 नवंबर को दीपावली का त्योहार मनाया जाएगा। इस दिन प्रथम पूज्य भगवान गणेश और धन की देवी माँ लक्ष्मी जी की पूजा की जाती है, ताकि घर में सुख समृद्धि बनी रहे। माना जाता है कि दिवाली के दिन माँ लक्ष्मी घर घर जाकर धन बरसाती है। इसके लिए उनके स्वागत की तैयारियों में घर की साफ सफाई और रंगाई पुताई की जाती है। वहीं जिन घरों में साफ सफाई नहीं होती, वहां माँ लक्ष्मी का वास नहीं होता है। यही वजह है कि दीपावली से पहले साफ सफाई की जाती है और घर से कूड़ा कचरा फेंका जाता है। तो आइए जानते हैं सफाई के दौरान घर में किन चीजों का खास ख्याल रखना चाहिए उनके बारे में। सबसे पहला है टूटे बर्तनों को फेंक दे। दीपावली की साफ सफाई के दौरान घर में मौजूद टूटे फूटे बर्तनों को सबसे पहले फेंक दे। ये बर्तन किसी काम के नहीं होते हैं और बेवजह जगह भी घेरते हैं। इसके अलावा टूटे बर्तनों में खाना खाने से गरीबी बढ़ती है और वास्तुदोष भी लगता है, इसलिए इन बर्तनों का खाने पीने से प्रयोग नहीं करना चाहिए। अगला है टूटे हुए कांच बदल दे। घर में टूटे हुए कांच का होना दुर्भाग्य की निशानी होती है। ऐसे में अगर आपके घर के खिड़की और दरवाजे के कांच टूट गए हैं तो उसे तुरंत बदलवा ले। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक टूटा हुआ कांच राहु का प्रतीक होता है, इसलिए इसे घर में नहीं रखना चाहिए। इसके अलावा वास्तुशास्त्र में भी इस बात का उल्लेख किया गया है कि टूटा हुआ कांच अशुभ होता है। अगला है टूटी हुई तस्वीरें हटा दे।
लगभग सभी घरों में परिवार के सदस्यों की तस्वीर लगी रहती है, मगर कभी जाने अनजाने ये तस्वीरें गिरकर टूट जाती हैं। ऐसे में अगर आपके घर में टूटी हुई तस्वीर है तो उसे दीपावली के साफ सफाई के दौरान घर से जरूर हटा दे और संभव हो तो नया तस्वीर लगा ले, क्योंकि टूटी तस्वीरों से परिवार के सदस्यों के बीच मिठास खत्म होने लगती है। अगला है टूटा फर्नीचर बदल ले। अगर आपके घर में भी टूटा हुआ फर्नीचर रखा है तो दिवाली से पहले या तो उसकी मरम्मत करा ले या फिर बदल ले। वास्तुशास्त्र के अनुसार टूटा हुआ फर्नीचर घर के सदस्यों के स्वास्थ्य पर बुरा असर डालता है। इसके अलावा अगर आपके घरों के दरवाजे सही नहीं है तो उसे सही करवा ले। माना जाता है कि अगर दरवाजे सही न हो तो माँ लक्ष्मी का घर में वास नहीं होता है। अगला है बंद घड़ियों को शुरू करवा ले। घड़ी गतिशीलता का प्रतीक है, साथ ही इससे घर के सदस्यों की सफलता भी तय होती है। लिहाजा घर में बंद पड़ी घड़ियों को अशुभ माना जाता है। ऐसे में अगर आपके घर की घड़ी भी रुकी हुई है तो इसे शुरू करवा ले या फिर नया घड़ी खरीद ले। इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। आखिरी है खंडित मूर्तियां हटा ले। अगर आपके घर के पूजा स्थल में किसी देवी देवता की मूर्ति खंडित है तो उसे दीपावली से पहले हटा दे। इन मूर्तियों को बहते जल में प्रवाहित कर दे या फिर किसी पीपल के पेड़ के नीचे दबा दे। मान्यता है कि खंडित मूर्तियों को देखकर माँ लक्ष्मी आहत होती है। ऐसे में खंडित मूर्तियों को हटाकर नई मूर्ति स्थापित करें। तो दोस्तों यह थी कुछ चीजें जो कि दिवाली से पहले इन्हें बाहर कर दे। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल Trending Rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।